तेजपत्त का इस्तिमाल जदातर भारती पकवानों में किया जाता है मसाले के तोर पर इस्तिमान होने वाली इन पत्तियों में कई ओस्धी गुन पाए जाते हैं इन से तेल भी निकाला जाता है तेज पत्ते में भरपूर मात्रा में एंटी आक्सिडेंट पाए जाते हैं इसके अलावा इन पत्तियों में कई तरह क्या प्रमुक सॉल्ट जैसे की कॉपर, पोटेशियम, कैलसियम, मैंगनीच और सेलेनियम, एंड आइरन भी पाए जाते हैं आईए हम जानते हैं कौन-कौन से फाइदे है तेज पत्ता के, तो उसमें पहला फाइदा आता है, तेज पत्ता वैसे तो मसाले में इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन ये आपकी सर्दी जुकाम, फ्लू और इंफेक्शन से बचाओं में मदद करता है, उसके बाद आता है फ दस मिनट तक भाब बनने दे, दस मिनट बाद पानी में कपड़ा भी गू कर उसे निचोड ले और अपने सीने पर रखे, ऐसा करने से सर्दी खासी चुँ हो जाएगी, उसके बाद आता है इसका फाइदा नमबर थ्री अगर आप तनाव से हर वक्त घीरे रहते हो तो तेजपत्ता आपके लिए रामबान है, रोज रात को सोने से पहले दो तेजपत्ता लेकर जला ले और अपने कमरे में रख दे, कुछ देर तक इस तेजपत्ते के दुए के पास बेठे, ऐसा करने से आपका स्ट्रेस और सार परेशानिया दूर हो जाएगी, फिर आता है फाइदा नमबर चार, दरसल तेजपत्ता एरोमेटिक होता है, हम अकसर कुछ को रिलेक्स करने के लिए अरोमा थेरेपी लेते हैं, तेजपत्ता आपको उसी तरह की थेरेपी का आनन दे सकता है, फिर आता इसका फाइदा पर पांच, तेजपत्ता डाइबिटीस के इलाज में भी काफी कारगर है, तेजपत्ता ब्लड कोलेस्ट्रॉल, ग्लुकोज, एवं, ट्राइगलिसराइट के लेवल को भी कम करता है, उसके बाद आता है इसका फाइदा नमबर 6, डाइबिटीस के मरीज, इसकी पत्तियों क पाउडर एक महिने तक खाए, इससे बादी का सुगर लेवल कम करने में हेल्प मिलता है, फिरा ता है उसका फाइदा नमबर 7, तेजपत्ति से निकाले गए तेल में एंटी इंफ्लमेटरी प्रॉपरटीज होती है, तेजपत्ति के तेल की मालिस करने से पेरों में आने वा तेजपत्त दातों की शाइन और सफिदी को बढ़ाने में भी मदद करता है, सफिद दात पाने के लिए वीक में दो से तीन बार तेजपत्ते के पाउडर से ब्रस करें, उसके बाद आता है फाइदा नमबर 9, तेजपत्त आपकी स्कीन पर रिंकल्स पढ़ने से बचाता है इसके लिए आपको तेजपत्ते के 5 सुखे पत्तों को पानी में 2 मिनट तक धक कर उबालना है, कुछ देर बाद धकन हटा कर खुले में उबालना है, फिर इसके पानी से अपने चेहरे पर भाप लेना है